गुड़ मालेक श्ट्वार्ट्स आज हम एपलेकेस्टन डेरिवेट्टों के नतरगात मेखजीमा और मिनिमा को देखेंगे मेखजीमा मनला होता है उच्छेस्ट ताफा नियमनेस्ट को हिंदी में उच्छेस्ट और नियमनेस्ट कहते हैं कि तो हम यहां देखेंगे कि यदि हम कोई function का मेखजीम मिनिमा ग्याद करना चाहें तो function का हम differentiate करेंगे यदि differentiate को हम f dash x equal to zero लेके चलें f dash x equal 0 और यदि हम यहाँ पर मनले x की value है और x के नीचे पहले x minus h पर f dash x कमान positive आता है यहाँ पर क्या आता है f dash x positive और यदि यहाँ पर आगे f dash x negative आता है तो function जो है x बिंदो पर क्या होगा make जिमा होगा इसी परकाद यदि हमने f dash x 0 है और उसके पहले left में negative है negative और right में positive है ठीक है तो x point पर इस कमान minimum होगा तो इजे आप नियम है इनके हम questions में use देखेंगे अगला नियम है कि यदि हम हो ये method थोड़ सेंपल है कि हम make जिमा नियम ग्याद कमना चाह रहे हैं तो पहले हम f dash c 0 लेके चलते हैं clear f dash c 0 लेके चलते हैं दूसरा है कि f dash c 0 लेके चलते हैं और double derivative positive है तो minimum मान मिलेगा यहाँ पर maximum और यहाँ पर minimum और यदि double derivative is 0 आता है तो आपको प्रत्रम alkaline pulsure method का यूज़ करके आपको question solve करना होगी तो यह जब question आईगी तो हम देखेंगे ठीक है अब हम प्रस्णा खली 6.5 इसका question दिखते है हमको इसका maximum या minimum ज्याद करना है तो सबसे पहले हम f dash x ज्याद करेंगी कितना आएगा 2 2 x minus 1 और 2 x minus 1 का आएगा 2 तो यह जाएगा आपका 8 x minus 4 clear इसको हम 0 लेके चलते हैं तो आपको c x की value क्या मिल जाएगी 4 y 8 1 y 2 यह actually आपका c का मान है c ठीक है अब हम इसको double बाद differentiate करते हैं double बाद तो कितना आगया 8 8 x minus 4 का difference is 8 और 8 क्या है positive है इसका मलब होता है कि c बराबर 1 y 2 पर फालन f निमनिश्ट है निमनितम्मान है clear चलिए अब हम इसी प्रकासे question 3 का पर्च देखते हैं f x equal to दिया हुआ है x square जिसका difference is कितना हो जाएगा f dash x equal 0 मतलब 2 x this implies x equal to 0 अब हम इसको एक वह और deficit करेंगे तो कितना हो जाएगा 2 और 2 क्या है positive है इसका मलब x equal to 0 पर फालन f कमान निमनितम होता है निमनितम मलब minimum इसी प्रकार से आप second question देख सकते हैं अब हम देखते हैं question number 9 में sin x यहां पर क्या दिया हुआ 9 f x equal to दिया हुआ है sin x plus cos x इसका हमको उच्चतम मान ज्याद करना है क्लिया तो सबसे पहले हम आउकलन करेंगे f dash x कितना हो जाएगा sin x का डिपरिसल cos x और cos x का डिपरिसल sin x और इसको बराबर हम 0 लेती चलते हैं तो यह value आजाएगी आपकी sin x equal to cos x यह value आजाएगी sin 90 minus x equal to cos x होता है तो इसके हमको दिखते हैं x equal to हो जाएगा आपका 5 by 2 minus x 2 x equal to pi by 2 x equal to pi by 4 clear अब हम एक और बाद डिपरिसिट करेंगे f double f तो इसकी value कितना हो जाएगी cos x का डिपरिसल होगा minus sin x और sin x का डिपरिसिट है cos x अब हम x के स्थान पर pi by 4 रखते हैं तो इसकी बाद हो जाएगा minus sin pi by 4 minus cos pi by 4 इसकी बाद हो जाएगी minus 1y root 2 minus 1y root 2 तो इसकी बाद हो जाएगा minus 2 upon 1y root 2 minus root 2 यह क्या value है? यह कैसी value है? negative इसकी बाद हो जाएगा इसका मनब होता है hence x equal to pi by 4 पर फ्लन का आमान मेग जीमा होता है मेग जीमा यह लाग का आमसाव है clear? ok thank you